समस्कार दोस्तों एक बाफ फिर से वेकंसी जहाँ पर रिलीस कर दिये गई हैं आप सबी लोग को बताना चाहता हूँ स्वास्त विवाग में सरकारी भरती के लिए विज्यापन यहाँ पर जारी कर दिये गया हैं सबी तरीके के पोश्ट आप रहने वाली हैं स्टाप नर्सि और दिये गई किस तरीके से अप्लाइ करेंगे लाज देट यहाँ पर क्या रहने वाली हैं पोश्ट वाइस कितनी क्या विकेंस यहाँ पर शामिल की गई हैं एज क्रेटिरिया क्वालिफिकेशन और सैली पेकेच के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको आपको आपर मिलने पूरी जानकारी आपको आप वीडियो में मिलने वाली है लाइक जरू करें कमेंट बख्स में कोई भी डाउट है कोई भी सवाल है आप सबे लोग हमसे पूछ सकते हैं दोस्तों स्टाफ नर्सेस और पैरमेडिकल श्टाफ की हर इक सरकारी भरती की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें आगे और भी vacancies की जानकारी आपका पर मिलने वाली है तो वीडियो की नीचे जाएं सब्सक्राइब के रैट बटन को आपे क्लिक कर लें स्वास्त बिवाग की हर एक सरकारी भरती की जानकारी इसी तरीके से आगे पात रहें तो बिल्कुल शुरूबात का देता अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी इंफोर्मेशन की और तो सबसे पहले देखिए आप सब लोग को बाताना चाहता हूँ चालीस अजार रुपए वेतन आपको आप पर दिया जाएगा इंटर्व्यू के मादयम से आपको आपको आपर सेलेक्शन मिलने वाला है MBBS की डिगरी इसमें आपको आपको आपर चाहिए है और दोस्तों देखिए आपके बाद हायर कॉलिपिकेशन है तो भी आप लोग आपर अपर अपलाए कर सकते है Medical Officer की एक और पोस्ट है और Department अलग-अलग यहाँ पर रहने वाले एक ही पद है और 62 साल उमर आपको आपर रखी गई है 40,000 रुपए वेतन आपको आपको आपर दिया जाएगा Interview के मादियम से आपको आपको आप़े सेलेक्शन मिलेगा BBS की डिगरी होना आपको आपको आप जरूरी है और दोस्तों देखिए PG डिगरी है तो आपको आपको आपर preference दी जाएगी अगली जो post दोस्तों आपर जो रहने वाली है Full-time Medical Officer की यहाँ पर रहेगी एक पद यहाँ पर निकाल गया है और देखिए 40,000,000 रुपए वेतन आपको आपको आपकर दिया जाएगा 12 साल तक कि सभी candidate यहाँ पर अपलाए कर पाएंगे और देखिए experience है और academic आपका है अच्छा है तो यसी basis पर आपको आपको आपकर SELECTION मिलने वामारा है MBBS के डिगरी होना ज़रूरी है और दोस्तों देखिए एक साल का आपके पास यहाँ पर कार्यरूमाव है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हैं नर्स की विकेंसी भी यहाँ पर आ चुकी है psychiatric nurse यहाँ पर देखिए community nurse की यहाँ पर post है जो यहाँ पर देखिए community nurse की पोस्ट के लिए apply करेंगे जो भी आपका यहाँ पर academic है experience है और interview के आदार पर आपको यहाँ पर selection मिलने वाला है BSC जो यहाँ पर candidate है psychiatric nursing में यहाँ पर देखिए MSC है psychiatric nursing में DPN का course है तो बिल्कुल apply करें और GNM का diploma रखते है तो देखिए आप लोग यहाँ पर आविदन कर पाएंगे West Bengal nursing council का आपको यहाँ पर registration होना भी जरूरी है और एक साल का आपको यहाँ पर training course यहाँ पर रहता है 13,560 रुपे per month basis पर तंका दी जाएगी और देखे computer test academic और interview के आधार पर जो है आपको यहाँ पर selection मिलने वाला है graduation होना जरूरी है commerce field में diploma यहाँ पर certificate है computer application का तो भी आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे peer support के आप रहेगी एक पद यहाँ पर निकाला गया है और देखिए 40 साल उमर आपको यहाँ पर रखे गई है 10,000 रुपे वेतान आपको यहाँ पर मिलने वाला है और interview और academic के आधार पर आपको यहाँ पर selection दिया जाएगा यह post यहाँ पर निकाले गई है दो पद है और देखिए 40 साल उमर आपको यहाँ पर रखे गई है 17,220 पर बंद basis पर आपको यहाँ पर तनका दी जाएगी और देखिए academic है और जो भी आपको यहाँ पर interview है इसी हिसाब से आपको यहाँ पर selection मिलने वाला है जो भी candidate यहाँ पर देखिए GNM का training course रखते हैं तो बिलकुल apply करें इंडिया nursing council द्वारा यह प्रमाडित होना जरूरी है और B.S.E. nursing की qualification है तो भी आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हैं और West Bengal nursing council में आपको यहाँ पर registration होना भी जरूरी है और West Bengal की local जो language है वो भी आपको यहाँ पर आना जरू पूरी बोला गया है स्टाफ नर्स के अगली पोस्ट है दोस्तो देखिए और देखिए 9 पद यहाँ पर निकाले गए हैं category wise information दे दे गई है 40 साल तक के सभी candidate यहाँ पर apply कर पाएंगे 17,220 आपको यहाँ पर वेतन मिलने वाला है academic और interview के आधर पे आपको यहाँ पर selection दिय जाएगा GNM का डिप्लोमा है तो बिलकुल apply करें और देखिए West Bengal nursing council का registration होना भी आपको यहाँ पर जरूरी है अगली जो poster दोस्तो देखिए lab technician के आप रहेगी blood bank के लिए और तीन पद यहाँ पर निकाले गए हैं और देखिए 40 साल और आपको यहाँ पर रखे गई है 17,220 पर मद 20 पर तनखा आपको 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 आप दी जाएगी academic, written exam, experience और interview के आधार पर आपको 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 आप सेलेक्शन मिलने वारा है 12th class पास होना आपको आपको आप जरूरी है physics, chemistry, mathematics से हो यहाँ पर देखिए biology से हो और देखिए diploma हो आपके बाद यहाँ पर MLT का और पर देखिए अगली जो पोस्ट है technical supervisor के आप रहेगी blood bank के लिए दो पद यहाँ पर निकाले गए और देखिए 40 साल उमर आपको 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 आप दी जागी academic, written और experience के आधार पर जो है interview के आधार पर आपको आप सेलेक्शन मिलने वाला है और वही बाद है 12th class पास होना बाइलोजी से DMLT का कोर्स हो या पर देखिए BMLT का कोर्स हो या पर देखिए अगर आपके बाद आप पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है MLT में तो भी आप लोग यहाँ पर एपलाए कर सकते हैं दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट है nutritionist की यहाँ पर रहेगी एक पद यहाँ पर निकाला गया है और यहाँ पर देखिए आप लोग को बोला जारा है 21 से 40 साल वाले सभी candidate अपलाए कर पाएंगे 20,000 रुपे तनका दी जाएगी और academic return experience इंटर्वी के अदाना पर आपको यहाँ पर अपलाए कर सकते हैं डिस्टेट प्रोग्राम एसोसीट की यहाँ पर विकेंस ही है एक पद यहाँ पर निकाला गया है और 13,560 रुपे पर मन बिस्स पर आपका पतनखा दी जाएगी 40 साल उमर आपको यहाँ पर रखे गई है रेटेन कंप्यूटर टेस्ट और यहाँ पर आपको यहाँ पर सेलेक्शन मिलने वाला है ग्रेजुएशन डिक्री होना जनुरी है किसी भी फील्ड में हो और एक साल का आपको यहाँ पर यहाँ पर निकाला गया है और 40 साल उमर आपको यहाँ रखे गई है 17,220 रुपे पर मन बिस्स पर तंखा दी जागी एकरडमिक और देखें कम्पूटर टेस्ट के आधार पर आपको यहाँ पर सेलेक्शन मिलने वाला है 12th क्लास 500 आप सब यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री और बायलोजी आप देखें मैथमेटिक से और DMLT का कोर्स है और West Bengal State Medical Faculty का अगर आपके पाद यहाँ पर पर तंखा दी जाएगी academic और experience के आधार पर आपको यहाँ पर सेलेक्शन दिया जाएगा 12th क्लास पर होना आपको यहाँ पर जरूरी है और दोस्तों देखिए MLT का कोर्स भी आप से आप मांगा जा रहा है और 50% जो है marks होना आपको यहाँ पर जरूरी है जो भी आपको यह यहाँ पर फिल करेंगे लिखा हुआ है only online application will be accepted तो देखिए यह official website है इसके माध्यम से जो है recruitment section में जाएंगे और आप लोग अपने यहाँ पर फिल करेंगे अपनी सारी detail आप यहाँ पर प्रोवाइड कराएंगे और दोस्तों देखिए last date मैं आपको यहाँ पर बता देता यहाँ पर निकल आएगा तो देखिए आपको आपका application form और सारे document self-attested करके आपको address पर बेज़ देना है hard copy जो है आपका print out copy जो है online registration form की demand draft भी आपको आपर बनवाना होगा और दोस्तों देखिए आपको यह address दे दिया गया है इस address पे आप लोग अपना application form और यहाँ पर आपके documents आप लोग यहाँ पर send कर देंगे इसकी जो last date है 28 December 2020 शामके 5 वे तक का समय आपका यहाँ पर रहने वाला है register post के माध्यम से करें speed post के माध्यम से भी आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं तो पूरी जानकारी मैंने आपके cover किये और उमीद करता हूँ update आपको आप समझ सरकारी भरती की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले आगे और भी vacancies की जानकारी आपका मिलने वाली है तो वीडियो की नीचे जाए सब्सक्राइब के रैट बटन को आप एक लिक कर ले स्वास्त बिवा की आगे आने व